बबलू डबलू पार्क में कक्षाएं शुरू हो चुकी हैं। देखते हैं आज बच्चे क्या सीखते हैं। एक समय की बात है कि एक नंधा खर्गोश अपने घर में बिलकुल अकेला था। तभी दर्वाजे पर दस्तक हुई। जब उसने दर्वाजा खोला एक भेडिया उसको निगल गया। मंगू डरने की जरूरत नहीं है सब कुछ ठीक है। बढ़े उदास होने की जरूरत नहीं है। यह समझना जरूरी है ठीक है। बताओ बच्चों अगर कोई अजनभी तुमारे दर्वाजे पर आकर दस्तक दे तो तुम क्या करोगे। मुझे पता है। मैं बताओ लो मैं बताओ कुछ ये कूच। नहीं है। अगर भार दर्वाजे में कोई बुरा आत्मी खड़ा हो तो वो तुमें खा जाएगा। मुझे क्या करना चाहिए। तो पोच दमरू हम क्या करेंगे। याद रखो बच्चो अगर घर पर कोई बड़ा नहीं है तो अजनवी के लिए धर्वाजा कभी मत कोलना। सुरक्षा पहले आती है। समझ गये तुम सब। हाँ। मिलते हैं पिंकी बाई गुलू। बाई हे मंगु कर तुम आ रहे हो ना फिर मत करना। पता करना होगा कि बच्चों ने कितना सबक सीखा है। सुनो बच्चों जब मैं घर में नहीं होगी अपना खयाल रखना। हाँ ममी ठीक है। ठीक है तो मैं चलती हूँ बाई। क्या उन्हें कुछ शक हुआ है। क्या उन्हें कुछ शक हुआ है। नहीं पता कुछ डमरो आप उनका टेस्स कैसे लेंगे। मैं इस मुश का इस्तिमाल करके उन बच्चों के सामने अजनभी की तरह जाओंगा। और फिर पता सदेगा कि वो क्या करते हैं। अच्छा प्लान है। गुड़ लग। मंगु आ गया। मैं आ रहा हूँ। मंगु दोस्तों रास्ते में मैंने आते वक्त किछ देखा। ऐसा क्या देखा तुमने बताओ हमें। मैंने मैंने कुछ अजीब सा देखा। वो हाती जैसा पाला था। हाती की तरह। पर उसका चहरा तुम लोगों के जैसा था। उसकी काली मुझे थी, लाल स्कार्व के साथ पड़ी सी कॉटन की जाकेट और हाथ में फलो की टॉकरी भी थी। मैं उससे बचने की कोशिश कर रहा था इसलिए आने में देर हो गई। वो आ गया। वो जाना पहचाना लगता है। वो छुक्त रहा है। वाल वाल बचा में। कोई बात नहीं लेकिन आज मौसम कुछ जादा ही गर्म है। तो फिर इसने इतने कपड़े क्यों पहने है। अजीब बात है। हलो बच्चों कैसे हो तुम लोग। यह हमारी तरफ आ रहा है। अब हम क्या करेंगे। एक काम करते हैं हम दर्वाजा बंद कर देते हैं। वो अंदर नहीं आ पाएगा। इसे घुमाओ। यह बच्चे तो वाकई में बहुत समझदार है। मैं थक गया। हलो बच्चों वो क्या है कि बाहर बहुत गर्मी है। क्या मैं अंदर आके थोड़ा आराम कर सकता हूं। नहीं, हम तुम्हें नहीं जानते। तुम्हें एक बुरे आद भी हो सकते हूं। मैं कोई बुरा आदमी नहीं हूं। मैं बहुत दूर से आ रहा हूं। बहुत ठक गया हूं। प्यास भी लगी है मुझे। क्या मैं अंदर आके थोड़ा पानी पी सकता हूं। छोटे, वह मुझे सच्चा लगता है। क्या हम उसे अंदर ले ले। मान जाओ बच्चो, मुझे बहुत प्यास लगी है। नहीं, हम इसे घर में नहीं ले सकते। ममी घर पर नहीं है। पर मुझे रगता है उसे थोड़ा सा पानी चाहिए। पर भोच रम्रो ने कहा था कि हमें अजनभी को घर के अंदर नहीं लेना चाहिए। मैं ख़ता खोटका तुम्हारी मम्मा को धूनकर जल्दी से लेकर आता हूं। तो बच्चों सचने ब्यास लगी है मुझे। प्यारे बच्ची तुम छुबच्च भी खेलना चाहते हूं इसे। पंगु वापस आओ। सुनो बच्चों मैं कोई बुरा आद्मी नहीं हूं। चले जाओ। तुम पुरे आद्मी हो तुम्हें मंगु को पकड़ना चाहा। मैं तुम्हारी मम्मी को जानता हूं। वो अक सर मुझे बताती कि नीज Prose प्यारे प्यारे बच्चे हैं। एक कडाम छोटे हैं और एक कडाम बड़े। सही कहा हूं। को मुझे यह बी करती है कि छोटे को फुटबॉल पसंद है、 और बड़े को बड़े को शेहत्त पसंद है। तुम्हारी मम्मी ने मुझे बहुत सारी बाते बताई हैं तुम्हारे बारे में उन्होंने तुम्हें क्या बताया उन्होंने का तुम दोनों बहुत अच्छे बच्चे हो चोटे तो खास तोर पे बहुत समस्दार है और मेरे बारे में तुम्हारे बारे में भी बहुत कुछ बच्चो मुझे अंदर आने दो बच्चो देखो मैं तुम्हारे लिए ताजे फल लेकर आया हूँ पुश्बू अच्छ है चोटे हम उन्हें अंदर भुलाते हैं मामी ने अजनभी से खाना लेने मना किया है और तोस्ट गम्रु ने भी हमें यहीं बात सिखाई है जब तुम घर पे अकेले हो के सच में तुम मुझे अंदर नहीं आने दोगे मैं तुम्हे नहीं जानता माफ करना तुम अंदर नहीं आ सकते हैं बहुत बढ़िया तुम बच्चे बहुत समझदार हो तल मने तुमको जो सिखाया था तुमने अच्छी तरह समझ लिया है वो हमें पकड़ लेगा बड़े सा मिच्छी करो अरे बच्चो तुम सब कहा हो मैं तुम्हें शाबाशी देना चाहता हूँ और यह बच्चे तो सच में बहुत ताकतवर भी हैं चलो भी बच्चों अब छुपने की ज़रूत नहीं है अहीं कोच टम्रू तुम झूटे हो पहले तुम मामी के दोस्त बने और अब तुम कोच टम्रू बन गए हो यह सई कर रहा है नहीं ऐसा नहीं बच्चो मैं कोच टम्रू हूँ मुझे तुम परविश्वास नहीं ओ मैंने अपनी मूश तो निकाले ही नहीं देखो बच्चों आप डरने की ज़रूत नहीं है मैं सच में कोच चमरू हूँ हमें तुम पर विश्वास नहीं है तुम चले जाओ अरे नहीं तो सच में डर गए हैं मैं इनकी मां को भूला के लाता हूं मिसेश शर्मा मिसेश शर्मा तो कुछ नहीं कर सकता मामी कहा है वापस क्यों नहीं आया अभी तक बड़ी चोटी ममी वापस आ गई बच्चों बाहर आओ बच्चों ममा आ गई मेरे बच्चे ममी यह कशने भी तुम्हारा दोस्त पन कर आया था पर हमने उसे घर में नहीं आने दिया बेलकुछ सही किया उसने मुझे कुछ खाने को पर दिया लेकिन मैंने नहीं लिया तुमने बहुत अच्छा किया बड़ी और तुमने भी मंगू कैसे हो बच्चों कोश गम रोप्या जब आए थे तो आपने किसी अजीब से आदमी को देखा अगर मैं सच कहूं तो मैं ही वो अजीब से आदमी हूँ काल तुम्री सुरक्षा का लेसन पढ़ाता ना इसलिए कोज खाण लेना था सही कहा और तुम सम्यम इरे इंचाम है बहुत अच्छी तरह से अगर कोई तुम्हारे दर्वाजे पर तस्तक दें तो मम्मी पापा से पिना पूछे दर्वाजा ना खोले और अगर बड़े घर पर ना हो तब तो बिल्कुल भी मत खोलना फिर मिलेंगे बाइब बबलु डबलु पार्क का एक और सुहाना दिन, देखते हैं बच्चे आज क्या करेंगे? ठीक है बच्चों, आज हम सारी जगा की सपाय करेंगे, हम क्या करेंगे? हम सपाय करेंगे! मिस पैनर जी मेरे लिए रुकिये, मैं भी सपाय करूँगा! निकू भी हमारे साथ है, चलो बच्चों, सब मिलकर शुरू करो, ये, ला, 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 वो क्या है यह किसका हो सकता है जराइन खिलानों की तरफ तो देखो बड़े यह क्या हो रहा है अ मैं कब से ढूंट रही थी वो मेरा चाहस है यह तो मेरे पुराने पद्धर की तरह दिख रहा है ज़रा मैं देखो हम भी तो जरा देखें का राश्कमत सुनों दोस्तों यह हमारे पुराने खिलोने हैं यह यहां Ampare ये मेरी फुराने फुट वूत बाल हैं मैं से बैदरल बच्चों हमारे पास पुराने खिलोनों के लिए ज्यादा जगा नहीं हैं क्या तुम सब अपने खिलोने घर लेकर जाओगे पर मिस्स बैनर जी हमें नहीं लगता कि हम इन खेलोनों के साथ और खेलना चाहेंगे हम इसके साथ अभी नहीं खेलते हैं मैं समझ गई अब तुम्हें इनकी जरूरत नहीं पर ये दुख के बाद है कि इनसे कोई नहीं खेलेगा चलो इसका कोई हल निकालते हैं मुझे पता है हम ये खिलोने उन्हें दे सकते जिनके पस नहीं है और वो भी इन खिलोने से खेल सकेंगे हाँ हाँ अच्छा ही है ठीक है निकू मैं चाहती हूँ कि तुम सब मिलकर इस काम में मदद करो हाँ सानची बच्चों इस खिलोने बहुत ही गंदे हैं इन्हें किसी को देने से पहले अच्छी तरह साफ करना होगा कि यह जो अब यह साफ हो गए वाँ दोस्तों यह जैसा देख रहा है पर हम इन्हें बाटेंगे कैसे बताओ मुझे मैं समझ गया पूस्दमरू के पास एक भी खिलोना नहीं है तो हम यह सब खिलोने उनको दे सकते हैं कि मुझे तोफ़ा देने की कोई जरूत नहीं है बड़े यहां देखो पूस्दमरू हमारे पास यह पुराने खिलोने और हम आपको तोफ़े में दे रहे हैं इस अश्मे बहुत प्यारा है लेकिन मुझे इसकी जरूत नहीं है क्यों नहीं आखरी बार जब मैं आपके घार आया था तो मैंने वहां एक भी खिलोना नहीं देखा हुँआ हो बच्चो अब मैं बड़ा हो गया हूं मेरे उम्र खिलोन से खेलने की नहीं है लेकिन तुमने मेरे बारे में सोचा इसके लिए बहुत शुक्रिया फिर मिलते है अब हम क्या करेंगे बता आओ मुझे पता है हमें ये बब्रो डबलू पाक के दोस्तों को देने चाहिए ये बिल्कुल सही है ये हो गया किसे देखकर पता चलेगा कि खिलोने कहां पर है सुनो दोस्तों देखो सारे पोस्तों लग गए बहुत अच्छा ने करें चोटे अब हम चल सकते हैं पड़े तुम अराम करो यहां से हम संभाल लेंगे ठीक है इसका क्या मतलब है निकू यह सब किसके लिए यह आसान है इसका मतलब यह है कि हम त्री में खिलोने दे रहें अगर लेजाओ अपना मुफ्ट का खिलोना यहां से लूँ आओ और लेजाओ मुफ्ट के खिलोने और लेजाओ आज आओ और लेजाओ मुस्ते खिलोने कोई तो ले जाओ कोई क्यों नहीं आ रहा करने की जरूरत है चलो कुछ खेल करते हैं ठीक है चोटे बचाव के लिए पाइलट चोटे पीछ जाओ फिचे जुआ धर मांजा वाट घर करते हमारा खिलोने कोखे लोखे तुम्हें जो चाहिए तुम ले जा सकते हो यह सही कह रहा है आपने बसे मिले लो नहीं हमारे पास सारी खिलोने हैं चलो फिर मिलेंगे ऐए हैं हाफ पिर बीलेंगे मेरे कहल से यह खिलाने किसी को भी पसंद नहीं आये हैं किसी को यह नहीं चाहिए अब हम क्या करेंगे यह हमारे देश के नेता जूते वादे करना कब बंद करेंगे अरे प्यारे बच्चों तुम लोग इतने उदास क्यूं हो क्या मैं कुछ मदद कर सकता हूं तुम्हारी बताओ हम ये खिराने मुफ्त में देना चाहते पर कोई लेना नहीं चाहता उस गमरु को भी ये नहीं चाहिए और नहीं किसी और बच्चे को मिस्टर बंता तो हमें नहीं पता हम इनका क्या करेंगे मुझे जरा सोचने दो ओ हां जरा एक मिनट रुको यहीं कहीं था ये तुम्हारे लिए मेरे पास एक अच्छी ख़बार है बच्चों देखो इसमें लिखा है यहां से कुछी दूर पर एक जगा है उस जगा का नाम है संशाइन पार्क वहां के बच्चों को खिलोनों की बहुत ज़रूरत है और इसी लिए उन लोगों ने पेपर में इश्तिहार दिया है ताकि सब लोग जान जाए उन्हें खिलोने चाहिए pedal को मिजट से खिलोने बहार नहीं किरेंगे हो गया आज खुछ तो बहुत होगे तुम हाँ मिस्टर बंदा के मदद से हुलो ने हमें एक जगा के बारे में बताया जहां खिलोनों की ज़रूरत है तो हमने तेय किया कि हम अपने सारे खिलोने और देंगे दोस्तों एक और बात हमारे हैं संशाइन किंडर गार्डेन के प्यारे दोस्तों ये खिलोने हमारे तरफ से तौफे हैं हमें लगता है कि आपको पसंद आएंगे तुम्हारे दोस्त निकू छोटे और बड़े की तरफ से तुम सब मजे करना हो गया तैयार है यह तो बहुत ही अच्छा है जल्दी हमारे पुराने खिलोनों से कोई खेलेगा का इस चोटे और नेकू मैं सोच रहा हूं कि हमारे खिलोने दोस्तों तक महुंचे होंगे की नहीं बस चांदी रखों उन्हें जरूर मिल गए होंगे मैं शयर्ट लगाता हूं उन्हें बहुत पसंद आएंगे मेरे ओफिस में तुम्हारा लेटर आया है जाकर देख लो जरूर संशाइन स्कूल कर जवाब होगा जिने हमने लिखा था चलो ठीक है देखते हैं मेरे लिए रुको यह रहा जलना खोलता हूं यारे निक्टू छोटे और बड़े बहुत शुक्रिया के लोनों के लिए अमें बहुत पसंद आए उझे देखते दो देखो दोस्तों देखो उन्हें सपों खेलते हुए को अपने खिलोने के साथ कितने खुश लग रहे हैं है है दोस्तों क्या तुमारे पास पुराने खिलोने है याद रुको तुम उन्हें दूसरों के साथ बाट सकते हो अगली बार में लेंगे बाई